उत्तर प्रदेश की सरकार भले ही अपराध व अपराधियों पर नकेल कसने की बात करती हो, लेकिन किसी भी कीमत पर हौसले पस्त होते नजर नहीं आ रहे हैं। ताजा मामला अमेठी के जनपद के अमेठी कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत सुंदरपुर मर्जा दरखा का है, जहां पर बीती रात निर्माणाधीन घर के बाहर सो रहे 35 वर्षीय युवक किशन देव ओझा और पुत्र चंद्रिका प्रसाद ओझा को अज्ञात हमलावरों के द्वारा चाकू से हमला कर मरणासन कर दिया गया। चीख पुकार सुनकर हस्तक्षेप करने पहुंची युवक की चाची को हमलावरों ने नहीं बख्शा, उनके सिर पर डंडे से प्रहार कर उनको भी घायल कर दिया। सूचना मिलते ही गांव में हड़कंप मच गया। आनन फानन से पुलिस को सूचना दी गई और पुलिस तत्काल दोनों घायलों को जिला अस्पताल में पहुंचाकर डॉक्टर किशन देव ने गंभीर स्थिति को देखते हुए तत्काल ट्रामा सेंटर लखनऊ के लिए रेफर कर दिया। उनकी चाची का इलाज जिला अस्पताल में ही चल रहा है। बताया जा रहा है कि घायल युवक भाजपा ट्रैक्टर संयोजक विद्यासागर ओझा के बड़े भाई का पुत्र है। फिलहाल इस तरह की वारदात के बाद कोतवाली में भी हड़कंप मच गया है। तत्काल कोतवाली प्रभारी श्याम सुंदर फोर्स सहित मौके पर पहुंचे। पूछताछ के लिए लोगों को कोतवाली बुलाया गया। इस बात की सूचना जैसे ही पुलिस के आला अधिकारियों को लगी, मौके पर जिला के पुलिस अधीक्षक विनोद कुमार पांडे और पुलिस क्षेत्राधिकारी अर्पित कपूर ने पहुंचकर मौके का मुआयना किया। वहीं मौके पर पहुंचे अपर पुलिस अधीक्षक विनोद कुमार पांडे ने बताया, कल रात में मारपीट की सूचना प्राप्त हुई थी। इसी संबंध में हम लोग गाँव आए हैं। अभी किसी प्रकार की कोई तहरीर प्राप्त नहीं हुई है। हम लोग छानबीन कर रहे हैं। जैसे ही तहरीर प्राप्त होगी मुकदमा पंजीकृत तत्काल कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल इसके लिए पुलिस की टीम लगा दी गई है। शीघ्र ही घटना में शामिल अभियुक्तों पता करने के खिलाफ विविध कार्रवाई की जाएगी। अभी घायलों को बेहतर इलाज के लिए लखनऊ भेजा गया है, जहां पर उसका समुचित इलाज चल रहा है। किस कारण चोट लगी है और कैसे लगी है, चाकू से लगी है अथवा लाठी डंडों से लगी है, इसका पता लगाया जा रहा है और इंजरी रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। अभी घर के किसी भी जिम्मेदार द्वारा कुछ भी बताया नहीं जा रहा है। जैसे ही तहरीर प्राप्त होगी उसी के आधार पर कार्रवाई की जाएगी।
क्या नाम है आपका?
सेवेंटी फाइव के आसपास शेषमणि ओझा।
जिनके साथ घटना हुई उनके आप क्या हैं?
और दादा के लड़के हैं हमारे बड़े भाई हैं।
क्या हुआ, क्या घटना है?
जी?
क्या घटना हुई थी कल?
मतलब घटना ये यही हुई थी कि यहाँ वो लेटे थे उनको कोई धारदार हथियार से मतलब चोट हुआ चोट लग गई यहाँ से गले पर लगे और उसे इस पर सिर पे लगा दो घाव।
कितने लोगों को चोट लगी है और लोग कहाँ हैं?
एक लोग की चोट लगी थी और जो हमारे जो आज माता जी थी जो सो चिल्लाई उनको भी हाथ में हाथ में फ्रैक्चर हुआ हाथ में मतलब मार दिया डंडा वगैरह से।
तो अभी उनका इलाज कहाँ चल रहा है?
अभी माता जी हमारे जब वहाँ कल रात में जब ट्रीटमेंट उनके बाद कराया गया जब उनको लख, वहाँ लखनऊ के लिए रिफ़र कर दिया गया उसके बाद जो है उनका ट्रीटमेंट वही सैदापुर अस्पताल में किया गया। बोलो बोलेरो से हाँ घर पर थोड़ा देख लीजिए चलिए।
अब वो अब वो कहाँ हैं, हालत कैसी है? उनके जिनको चाकू लगी है वो कहाँ
वो तो ट्रामा लखनऊ में है ट्रामा सेंटर।
कैसी हालत है?
हालत तो बहुत संतोषजनक नहीं है। नहीं बोल नहीं रहे हैं।
सर एक चाकू मारने का केस आया है अभी आप घटनास्थल का निरीक्षण भी किए हैं घर पर भी गए हैं क्या है पूरा मामला?
देखिए कल रात में एक अमेठी थाना क्षेत्र के सुंदरपुर गांव में एक मारपीट की सूचना प्राप्त हुई है। इसी प्रकरण में हम लोग गांव में आए हुए हैं। अभी तहरीर प्राप्त नहीं हुई है। इसमें पुलिस द्वारा छानबीन की जा रही है, टीमें लगा दी गई हैं। शीघ्र ही इसमें घटना में शामिल अभियुक्तों का पता करके उनके खिलाफ विधिक कार्रवाई की जाएगी। अभी इंजर्ड को बेहतर इलाज के लिए लखनऊ भेजा गया है, जहां उसका इलाज चल रहा है। और किस तरह चोट लगी, क्या चोट लगी, चाकू से लगी कि लाठी डंडे से लगी, अभी इसमें छानबीन की जा रही है और इंजरी रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है।
सर अभी घर वालों से पूछताछ भी की गई क्या कारण निकल के आया सामने कुछ इसकी जानकारी मिली?
अभी चूँकि घर का कोई जिम्मेदार बताने को तैयार नहीं, रिश्तेदार ज़्यादा हैं, तो अभी हम लोग छानबीन कर रहे हैं और जिस तरह से तहरीर मिलेगी उसके तहत कार्रवाई की जाएगी।